नमस्कार वी स्पाथी पाटिल बुलेटीन में अपले स्वागत आए पुन्याचा पुस्तक प्रकाशन सोहड़ात परश्ट मंत्री एस जय शंकर बोलता है थेट जवयात एक किसम से successful example जो है वो आपल का है कि भारत में अब आईफोन बन रहा है और हमारी अपेक्षा है कि ऐसे और भी के बड़े-बड़े उधारन आगे वाले दिनों में निकलेंगे तो जो किताब की जो टाइटल जो है इंडिया वे तो इंडिया वे है क्या भारत मार्ग मार्ग है वे है पातवे है पर ये इंडिया वे जो है ये तरीका भी है कि इंडिया का एक वे है कि दुनिया की परिस्तिती में भारत की सोच क्या है भारत से क्या सुझाव निकलते हैं भारत कैसे मैनेज करते हैं और एक किसम से इंडिया वे दूसरों के लिए मौडल है उध अगर वो जो हैं हमारे साथ अगर जुड़ जाएं तो उनके लिए कितना लाब हो सकते हैं तो इंडिया वे इसके मैं मुझे इसका अगर मैं निचोड निकालूं तो मैं कहूंगा इसके छे मुक्या पहलू हैं एक है आत्मनेरभात्ता कि जब तक हम अपने पैरों पे खड़े नहीं रहेंगे तक हमारी जो अपेक्षा है हमारा सपना जो है कि हम दुनिया के एक लीडिंग पावर बनेंगे हम लीडिंग पावर तभी बनेंगे जब हम आत्मनेरभार होंगे जब हमारी basic industries, हमारी manufacturing, हमारी agriculture, हमारी services, हमारी technology भारत में रहे, भारत से बनाया जाए और ये अगर मैं कहूंगा पिछले 10, 8, 9 साल में एक बड़ा परिवर्तन आया है, ये आत्मन निर्भरता के बारे में आया है और अगर आप मुझे कहेंगे कि आप मुझे एक formula देजी, कि भारत को leading power कैसे बनाए, मैं कहूंगा formula है make in India, make in India अगर सफल रहे, तो ये मैं आपको बिलकुल आश्वासन दे सकता हूं कि भारत यहां से वहां तक पहुचे का, और ये संबाद है, मैंने आपको apple और iphone की उधार दी, आप कभी सोचें, vaccine के बारे में सोचें, कि पिछले तीन साल में पूरी दुनिया vaccine बनाने के कोशिफ कर रहे थी, और कुछ देश थे जिन्होंने बनाए थी, और हमारे scale में, हमारे cost में, और हमारे quality में, आप देखें कि vaccine कहां और बना, अब इसमें ये भी है, कि हमें अ आत्मन निर्भरता को अगे ले जाना है, तो हमारे domestic supply chains को हमें खड़े करने हैं, हम दूसरों पर निर्भर नहीं हो सकते, और ये अगर पिछले 30 साल में कमी है कहीं, ये कमी है कि हम हर समय ग्रोध की बात करते थे, पर हमारा ग्रोध जो है, खासकर चाइना से intermediates और components इंपोर करता था, अब समय आ गया है कि हमें हम अपनी industry, खासकर जो SME सेक्टर जो है, इसको पूरा support दे, ताकि हमें डेश के अंदर जो supply chain जो बननी चाहिए, वो बने, और दूसरा, कि हम साथ ही साथ global supply chain, global market के साथ भी जुडें, ये नहीं है कि हम जैसे 1970 और 1980 कि हम देश के अंदर ह कि हमें वो स्रमता है, हमारी manufacturing, हमारी जो products जो है, आज दुनिया में successful हो सकती, और अगर आपको इसका उधारन चाहिए, तो आप देखिये दो दिन पहले, जो Republic Day में जो parade जो हुआ था, अभी तक हम देख रहे थे कि ज्यादा तर जो भी parade में जो हतियार जो, जो production, जिनकी production हो कितने ऐसे चीजें थी, ऐसे platforms थी, जो भारत में बनी थी, और मुझे पता उन में से कुछ तो पूने में भी बने थी, दूसरा पहलू जो है, आत्म निर्भर के बाद आत्म विश्वास का है, क्योंकि जब तक देश में आत्म विश्वास नहीं है, वो देश जो है, वो compromise कर करता जाएगा, कि कभी कर, और ये जो, जो global politics, हर politics में कभी-कभी compromise करने की ज़रुत है, पर अगर हमारी, हमारी अपेक्षा है, हमारी एक किसम से ambition है, कि हम दुनिया में बड़े, तो हमें कभी-कभी ऐसे समय आएंगे, जहां जब चुनोतिया, ऐसी चुनोतिया आएंगे, ज जहां हमें उसका सामना करना पड़ेगा, और उसका उधारन दिविंदर जी ने दिया, आप सब जानते हैं कि उकरेन के बारे में हम पर कितना दबाव था, हम पर इतना दबाव था, पर रधान मंतरी पहले दिन से उनकी सोच बहुत थी, माने सपष्ट थी, कि हमें जो भारत के हित में है, वो ही करना चाहिए, और जब किसी भी विदेश मंतरी को इतनी सपष्टा से आदेश मिलती है, तो मैं आपको कह सकता हूं कि मेरा काम बहुत असांत है, और ये खाली उकरेन का मबला नहीं, अगर आप कभी-कभी हर देश जो है, हमारे देश, हम सब हतियार लेत हैं दोसरों से, हम एक देश हैं, जिन्होंने सब के साथ आप्शन खोल रखा है, हमने फ्रांस से रफैल की हवाईजाद ली, हमने रूस से S-400 Air Defense System लिया, अमेरिका से हलिकाप्टर ली है, तो सब के साथ एक किसम से, जो जिसमें ज़्यादा आत्म विश्वास है, वही देश जो है, वो सब के साथ बड़े लेवल पे, सबसे उस सथ पे, वो पूरा जो इंटरनेशनल गेम जो खेलना होता है, वो खेल सकता है, तीसरा जो है, ये आज कल समय की मांग है, कि विशाय अनुसार सहयो कैसे बढ़ाए जाए, कि अगर आप किसी भी शेतर में देखें, ये न अर्थिक पार्टनर होंगे, या टेकनोलिजी पार्टनर होंगे, या एनरजी पार्टनर होंगे, अलग-अलग होते हैं, तो अलग-अलग शेतरों में, अलग-अलग साजेदारी हम कैसे बनाएं, और साथ ही साथ सब को कैसे साथ ले जाएं, और क्या होता है, इसमें भी कभ के हमने तैय किया था कि हम इंडो पैसिविक में काम करेंगे और इस पर दबावायल दूसरे देश